नमस्कार, आप देख रहे हैं HS News और आपके साथ हूं मैं प्रतिभा ज्योति। हम हैं Sonipat लोकसभा सीट में, जहां पे ये BJP की परंपरागत सीट रही है और इस बार भी BJP लोकसभा चुनाव में एक बार फिर मोदी सरकार के नारे के साथ चुनाव मैदान में उतर रही है। हम बात करने कर रहे हैं Haryana के मुख्यमंत्री Manohar Lal Khattar के मीडिया सलाहकार Rajeev Jain जी से। उनसे जानते हैं कि इस बार Haryana में BJP के लिए क्या मिजाज है जनता का और इस बार जनता क्यों एक बार फिर BJP को वोट देगी। Rajeev Jain जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है HS News पर। सर, 2014 के चुनाव में Haryana में सात सीटें आप लोगों ने दी मोदी जी को, इस बार क्या 100 परसेंट सीटें उनको गिफ्ट करने वाले हैं?
बिल्कुल बिल्कुल जो है भारतीय जनता पार्टी इस बार जो है दस की दस लोकसभा सीटें जीतेगी। और जैसा कि आपने कहा कि Haryana का मिजाज, Haryana का मिजाज अभी पांच जो है नगर निगम के मेयर के चुनाव हुए, उसके बाद जींद का जो है उपचुनाव हुआ, उसमें भारतीय जनता पार्टी जिस बहुमत से जीती, क्योंकि हमारी सरकार का जो है ये अंतिम वर्ष है और अंतिम वर्ष में जनता हमारे इतना पक्ष में मतदान कर रही है, तो इससे अंदाजा हो जाना चाहिए कि इस बार सात की बजाय हम दस लोकसभा सीट जीतेंगे।
एक बार फिर मोदी सरकार का नारा Haryana में भी गूंज रहा है और आपको लगता है कि ये प्रधानमंत्री Narendra Modi एक बार फिर से देश के प्रधानमंत्री बनेंगे?
बिल्कुल, इसमें कोई जो है किसी को शक नहीं होना चाहिए, किसी को शंका नहीं होनी चाहिए, किसी को शुबा नहीं होना चाहिए, क्योंकि देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने जिस तरह से देश को आगे बढ़ाने का काम किया, देश का मान सम्मान बढ़ाने का काम किया और आम जनता के लिए, जो गरीब जनता है, जिस तरह से उनके लिए नीतियां बनाने का काम किया, योजनाएं बनाने का काम किया है और उन योजनाओं को धरातल तक, आम आदमी तक पहुंचाने का काम किया है, उसकी वजह से आज लोग चाहते हैं कि Narendra Modi दोबारा प्रधानमंत्री।
लेकिन विपक्ष का आरोप है कि कई मोर्चे पर सरकार ने जो वादे किए वो पूरे नहीं किए, जैसे बेरोजगारी का मुद्दा है।
देखिए, विपक्ष का काम है आरोप लगाना और मैं समझता हूं कि आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार में जिस ढंग से रोजगारों का क्रिएशन हुआ है, देखिए रोजगार जो है केवल सरकारी नौकरियों से नहीं आंकना चाहिए कि कितनी सरकारी नौकरियां दी गई। रोजगार का सर्जन, रोजगार का सर्जन जो है, जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार में हुआ, जो उद्योग लगे हैं, जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के काम हो रहे हैं, चल रहे हैं, और जो मुद्रा जो है स्टार्टअप इंडिया के नाम से जो जो योजनाएं लेकर आए, उससे जो रोजगार बढ़ रहा है उसका अंदाजा किसी को नहीं है। इसलिए विपक्ष जो है अनर्गल आरोप सरकार पर लगाता है।
जो एयर स्ट्राइक के बाद देश में माहौल बदला और कहा जा रहा है कि इस सेना के नाम पर, शहादत के नाम पर राजनीतिकरण भी हो रहा और इसका फायदा उठाने की कोशिश की जा रही है। Haryana तो वैसा प्रदेश है जहां सेना में हर घर से एक सेना में एक, एक व्यक्ति है, तो आपको लग रहा है कि वाकई क्या BJP इसका फायदा उठाने की कोशिश कर रही है इस चुनाव में?
देखिए, बिल्कुल नहीं। सेना के पुलवामा की घटना हो, उस पर जो है कोई राजनीति किसी किस्म की BJP नहीं कर रही है। आप देख सकते हैं कि जो पुलवामा की आतंकी घटना हुई, उससे पूरा देश जो है आक्रोशित था, पूरा देश गुस्से में था, पूरे देश की भावनाएं जो है सेना के साथ थी। और Narendra Modi जी ने जिस तरह से पुलवामा की घटना का बदला लेने के लिए आतंकी ठिकानों को नष्ट किया, आज सैनिकों का जो है मैं समझता हूं कि पूरा देश उनकी पीठ को थपथपा रहा है, आम जनता पीठ उनकी थपथपा रही है, आम जनता जो है शाबाशी दे रही है, तो उसमें BJP भी शाबाशी दे रही है, तो उसमें क्या गलत है? मैं समझता हूं कि ये उन लोगों का जो है दोहरा चरित्र सामने आ रहा है जो सेना की गतिविधियों पर, कार्रवाई पर सवाल उठाने का काम करते हैं। ये उनको जो है आज पूरा देश जो है सेना के साथ खड़ा है, तो उनको भी सेना के साथ खड़ा होना चाहिए, ना कि आतंकियों के साथ।
Haryana वो प्रदेश है जहां प्रधानमंत्री Narendra Modi ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा दिया था। क्या खट्टर सरकार ने इस पर काम किया है और कितना, क्या जनता हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे कि इस क्षेत्र में कितना कुछ किया गया है?
देखिए, Narendra Modi जी ने एक बहुत बड़े सामाजिक मुद्दे, सामाजिक बुराई Haryana की जो है, जो हमारे जो है बेटियों को लेकर जो सोच थी, बेटियों को लेकर जो है कि बेटियों को घर से बाहर नहीं निकलने देना है, बेटियों को घर से बाहर काम नहीं करने देना है, तो बेटियों का इसी वजह से जो है हमारा जो है लिंग अनुपात बहुत कम हो चुका था, जो 835 के करीब पहुंच गया था हजार लड़कों के पीछे।
बेटियों को लेकर जो सोच थी,
आज Narendra Modi जी का इस अभियान के चलने की वजह से पूरे प्रदेश की जनता ने उसको स्वीकार किया और माना और बहुत स्थिति सुधरी है।
स्थिति सुधरी है Haryana में?
आज जो है हमारा कई बार जो है ये 912 के करीब तो आंकड़ा पहुंच ही चुका है, 922 भी हुआ है, 950 भी हुआ है। और खुद प्रधानमंत्री जी ने पूरे देश में Haryana की इस कार्रवाई को लेकर जो है सराहना की है, बार बार की है। Haryana ने कई पुरस्कार भी लिए हैं। तो मैं समझता हूं कि Haryana जो है इस दिशा में बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है।
कहा जाता है कि जो सरकार किसान कर्ज माफी का वादा करती है चुनाव में, वो सत्ता में आती है। तो क्या इस बार Haryana के घोषणा पत्र में, मतलब BJP के घोषणा पत्र में भी ये किसान कर्ज माफी का मुद्दा होगा इस बार? आपको लगता है कि इस दम पर आप लोग भी?
देखिए, मैं, मैं, मैं देखिए क्या है कि किसान की कर्ज माफी केवल एक जो है चुनावी वायदा है। किसानों के कर्ज माफी से काम नहीं चलने वाला है। किसान की आर्थिक दशा कैसे सुधरे, उनके परिवार का शैक्षणिक स्तर कैसे सुधार हो, किसान को जो है अपनी खेती करने के साधन जो है कैसे उपलब्ध हो, इसकी चिंता जो है सरकार कर रही है। और सरकार जो है उनको कैसे खाद बीज जो है सब समय पर उपलब्ध हो, उनकी फसल के दाम अच्छे कैसे मिले, उनकी फसल जो है समय से बिक जाए, समय से जो है वो मंडी में उसका उठान हो जाए, इस बात की चिंता कर रही है। और खेती की जो है, क्योंकि खेती केवल जो है परंपरागत खेती से काम नहीं चलने वाला है, इसलिए सरकार जो है खेती के विविधीकरण पर जोर दे रही है ताकि किसान जो है अलग अलग तरह की कैश क्रॉप विशेष तौर पर उन फसलों का जो है उगाकर किसान जो है समृद्ध हो सके, इसकी तरफ भारतीय जनता पार्टी की सरकार ध्यान दे रही है।
एक आखिरी सवाल है, आप कह रहे हैं कि आप सौ फीसदी सीटें देने का वादा कर रहे हैं इस बार Haryana से, वो कौन से मुद्दे हैं जिसे लेकर इस बार चुनाव में उतर रहे हैं आप लोग?
देखिए, Congress की सरकार में भ्रष्टाचार होता था, परिवारवाद होता था और जो है सत्ता का अपने अपनों के लिए इस्तेमाल करने की बात होती थी। लेकिन जब से केंद्र की भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है, Haryana की सरकार आई है, इन सब धारणाओं को तोड़ दिया, इन सब मान्यताओं को खत्म कर दिया और जिस तरह से पारदर्शी और ईमानदारी और भ्रष्टाचार रहित शासन लेकर आए हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि योजनाओं को केवल कागजों पर न बनाकर उनको धरातल तक, आम आदमी तक पहुंचाने की बात करना। उदाहरण आपके सामने है कि आयुष्मान योजना बहुत कम समय पहले जो है ये आयुष्मान योजना लॉन्च हुई और आज पूरे देश में पंद्रह लाख से ज्यादा लोग जो है उस आयुष्मान योजना के माध्यम से अपना इलाज करवाकर जो है अपना।
Rahul Gandhi कह रहे हैं कि वो यदि सत्ता में आ गए Congress में तो इस, इस योजना को बंद ही कर देंगे।
देखिए, उन्होंने जो Congress शासित राज्य है उन्होंने आज तक भी इस योजना को लागू नहीं किया। तो मैं समझता हूं कि केंद्र सरकार की कोई भी अच्छी योजना है, चाहे विपक्ष की सरकार है, कोई भी सरकार है, उसको लागू करना चाहिए क्योंकि वो लोगों के भले में है और ये जनता का भला नहीं चाहते ये, क्योंकि इनके तो जो है पिता खुद स्वीकार कर चुके थे कि Congress की सरकार में जो पैसा केंद्र से चलता है वो केवल बीस पैसे जो है जनता तक पहुंचता है और भारतीय जनता पार्टी की सरकार का प्रयास है कि सौ का सौ पैसा जो है जनता तक पहुंचे।
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बातचीत करने के लिए। खट्टर सरकार के प्रतिनिधि का दावा है कि ईमानदार और भ्रष्टाचार रहित सरकार चलाने हमने सरकार चलाई है और इस बार Narendra Modi सरकार को Haryana की 10 लोकसभा सीट जीत कर देंगे और ये शानदार तोहफा Haryana की तरफ से प्रधानमंत्री Narendra Modi को देने का दावा किया जा रहा है। आप बने रहिए हमारे साथ HS News पर, क्योंकि यहाँ खबरों का सिलसिला कभी रुकता नहीं है। HS News, जहाँ खबरों का सिलसिला रुकता नहीं। latest news और अपडेट्स के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।